दोस्तों आज का वीडियो उन लोगों के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो घर की construction करवा रहे हैं या जिनकी दीवारों में क्रैक्स आए थे। काफ़ी कमेंट्स आते थे सर क्रैक्स आ रहे हैं घर की दीवारों में plaster में, तो उसके क्या रीज़न है। और आज मैं बताऊंगा जो एज ए Site Engineer आपको क्या चेक करना होता है जब साइट पे plaster हो रहा है, जहाँ हो चुका है, तो उसमें क्या क्या चीज़ें चेक करनी होती है, पहले क्या करनी है, बाद में क्या करनी है। तो फुल कंप्लीट वीडियो देखना जिसमें आपको फुल आइडिया लग जाएगा कि आपके plaster जब होगा तो उसमें क्या चेक करना है, करते के दौरान जब plaster हो रहा होता है उसमें क्या चेक करना है, सब चीज़ें इसमें पता चलेंगी। तो उससे पहले जाके प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन दबा लो और वीडियो लाइक करना अगर पसंद आएगी। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं बताऊंगा आपको कि आ, हम स्टार्ट कैसे करते हैं plaster को, क्या क्या चीज़ें आपको पहले स्टार्ट करते टाइम ध्यान देनी है। फिर बताऊंगा आपको कि बीच में क्या करना है, लास्ट में बताऊंगा कि क्रैक्स क्यों आते हैं, उसको हम बच कैसे सकते हैं। मतलब कंप्लीट वीडियो इसी पे होने वाला है हमारा। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली चीज़, आपको जब भी आपका ब्रिक वर्क हो गया उसके बाद आपका plaster का काम है, तो ब्रिक वर्क का चेकलिस्ट आपको पहले वो देख लेना है कि ब्रिक वर्क का चेकलिस्ट कंप्लीट है। उसका वीडियो मैं कल डाला था। ब्रिक वर्क में जो ग्रुप डालते हैं, वो चीज़ें करते हैं, वो सब रेडी हों तो क्यूरिंग आपको कर देनी है। plaster करने से पहले दीवारें आपकी बिल्कुल एकदम तर होनी चाहिए। वो ये नहीं है कि जब आप plaster करो तो जो आपका ब्रिक होगा वो plaster में से पानी खींचेगा और उससे श्रिंकेज क्रैक्स हो जाते हैं। plaster में छोटे छोटे क्रैक्स आपको दिखेंगे। वो ये रीज़न भी होता है कभी कभार जब आप क्या करो, आपकी दीवार पे पानी नहीं लगा है, आपने डायरेक्ट plaster कर दिया तो वो plaster कमज़ोर पड़ जाएगा। पहले आपको क्या करना है, दीवार को पाँच छः घंटे पहले उसको अच्छे से क्यूरिंग कर लेनी है, अच्छे से पानी मार लेना है। थोड़ी थोड़ी जब वो सूख जाए तो आपको स्लरी जैसे नीरू जिसे हम बोलते हैं वो आपको डाल देना है। सीमेंट का, सीमेंट और पानी को मिक्स करके स्लरी जैसे बना के वो दीवार पे डाल देनी है। उसके बाद आपको plaster स्टार्ट करना है। फिर आपको जो सैंड यूज़ करनी है और जो सीमेंट यूज़ करना है, ये भी मेन चीज़ है क्रैक्स आने का। आपको जो सैंड यूज़ करनी है वो आपकी अच्छी सैंड होनी चाहिए जिसमें सिल्ट कंटेंट कितना छः परसेंट से कम हो। वो ये आप घर पे भी चेक कर सकते हो सिल्ट कंटेंट, उस पर मैं वीडियो बनाया था टेस्ट पे, तो छः परसेंट से कम सिल्ट कंटेंट होना चाहिए। और जो सीमेंट यूज़ करोगे आप क्रैक्स के लिए यूज़ करना है तो पोर्टलैंड पोजलाना सीमेंट कोई भी यूज़ करो। पीपीसी याद रखो, क्या ओपीसी नहीं करना है, इसके लिए पीपीसी सीमेंट करना है जिसकी डेट तीन महीने ज़्यादा पुराना नहीं होना चाहिए। तीन महीने से ज़्यादा अगर वो पुराना हुआ तो वो एक्सपायर की तरफ बढ़ चुका है, उसकी स्ट्रेंथ डिक्रीज़ हो रही है और उसमें क्रैक्स होने के चांसेस भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। दो चीज़ें आपको देखनी है और सैंड को अच्छा छान के आपको फिर उसके साथ वो करना है। ये चीज़ आपको स्टार्ट में कर देनी है जब भी आप plaster स्टार्ट करो। अभी और एक दो चीज़ देखनी है कि क्रैक्स क्यों आते हैं और plaster अगर हम सही से करेंगे, देखो अगर हम plaster सही से नहीं करेंगे, मोटा plaster चढ़ेगा अगर, ऐसे हमारी कितनी होती है उसकी थिकनेस होती है उसकी 10 से ज़्यादा ज़्यादा 15 एम एम मैक्सिमम सिंगल कोट में 10 से 15 एम एम। अगर उससे ज़्यादा हम वो करेंगे plaster तो वो क्रैक्स और निकलने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हो जाते हैं। तो इसीलिए आपको क्या करना है, plaster करने से पहले आपको जो ठैया रहता है उस पर वीडियो लाया था परसों चौथ में प्रैक्टिकल वीडियो, ठैया मार लेना है पूरे रूम में प्रॉपर की हर जगह प्रॉपर जो हमारा plaster आए वो प्रॉपर तरीके से आए, ज़्यादा नहीं आए। अगर बाई चांस कहीं जगह पे 20 से 30 एम एम आपका plaster चढ़ रहा है, कुछ रीज़नों से चढ़ जाता है कि दीवार अच्छे से नहीं की है, तो वहाँ पे आपको डबल कोट करना है। सिंगल कोट रफली मार लो, उसके 24 या 48 घंटे बाद दूसरा कोट करो फिनिश वाला कोट। तो मतलब एक कोट में कभी भी उस plaster को आपको नहीं करना है, तो वो क्रैक्स आपके बढ़ सकते हैं अगर आप एक साथ में वो करोगे। देखो अभी बढ़ते हैं हम आगे। आगे आपको क्या देखना है, जब भी आपका ब्रिक वर्क कंप्लीट हो, जो हमारे फेस होते हैं <clears throat> जहाँ पे हमारा कॉलम है और उसके साथ ब्रिक वर्क है, जहाँ बीम है उसके साथ ब्रिक वर्क है, जहाँ आपने कंड्यूट पाइप्स जो होती हैं वहाँ पे आपने पाइप डाली, क्योंकि हमारे रूम की वॉल्स में पाइपें तो आएंगी, इलेक्ट्रिक की पाइपें जो रहती हैं वो डालोगे आप, तो उसके ऊपर आपको कभी भी डायरेक्ट plaster नहीं करना है। दो चीज़ें यूज़ करनी है, एक तो जो हमारी मुर्गा जाली या वायर मैश जिसे हम बोलते हैं, Chicken mesh, जो जाली आप सामने देख रहे हो, ये आपको कहाँ कहाँ लगानी है, जहाँ भी आपका जॉइंट बन रहा है ब्रिक ब्रिक वर्क का और कॉलम का, वहाँ पे आपको वायर मैश लगानी है। जहाँ आपने इलेक्ट्रिक पाइप या कंडक्ट पाइप डाली वहाँ आपको वायर मैश लगानी है। जहाँ मतलब कोई भी तोड़ फोड़ की डायरेक्ट plaster वहाँ मत करो, अंदर कोई भी पाइप डाली वॉल में वहाँ आपको वायर मैश लगानी ही लगानी है। उसके बाद उसके ऊपर plaster चढ़ाना है, और जब plaster चढ़ाओगे तो वायर मैश बाहर बाहर नहीं दिखनी चाहिए, अच्छे से plaster उसके ऊपर आना चाहिए। ये हो गया हमारा एक चीज़। दूसरी चीज़ हो गई जो हमारे कंक्रीट के फेस होते हैं, जब हम कंक्रीट कर देते हैं तो प्लाई से करते हैं या मैश से, तो जो सरफेस होता है बिल्कुल सॉफ्ट होता है। अगर उस पर हम plaster चढ़ाने की कोशिश करेंगे तो क्या होगा, वो plaster थोड़े टाइम बाद क्रैक हो जाएगा या पपड़ी बन के निकल जाएगी आपकी। तो आपको उसमें सामने जैसे आप देख रहे हो ना निशान निशान कंक्रीट पे, उसको हाकिंग कर लेनी है अच्छे से, हम टाचा भी जिसे बोलते हैं, वो प्रॉपर वे से आपको हाकिंग कर लोगे, फिर उसके ऊपर plaster मारना है, फिर वो अच्छा चलेगा। और आपको हाकिंग कितनी करनी है, एक स्क्वायर मीटर में आपके 300 से 350 निशान होने चाहिए, तो प्रॉपर से वहाँ आपका plaster लगेगा। और देखो एज ए साइट इंजीनियर आपको ये भी चेक करना है कि जो रेशो कही है ड्राइंग में वन रेशो फोर, वन रेशो सिक्स या वन रेशो एट, जिस रेशो से भी आप plaster करो वो प्रॉपर रेशो होनी चाहिए। मतलब एक रेशो का आपका सीमेंट होगा तो बाकी चार छः आठ यहाँ आपका सैंड होना ही चाहिए, वो प्रॉपर अच्छी सैंड उसमें यूज़ करनी है। और जो पानी आप डालोगे वो अच्छा कंस्ट्रक्शन वाटर होना चाहिए, उसमें कोई केमिकल वगैरह नहीं होना चाहिए। तीसरी चीज़, जब भी आप कंक्रीट या माल बनाते हो, मोटार बनाते हो, उसको एक घंटे में आपको कंज्यूम करना है। अगर आपने एक घंटे से ज़्यादा उसको रखा तो उसका जो सीमेंट का हाइड्रेशन प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है और वो क्रैक्स आने के चांसेस उसमें भी हो जाते हैं।
ये हो गया। फिर आपको आगे बढ़ते हैं हम कि आपको क्या करना है, जब आपका plaster हो जाए उसको चेक कैसे करना है। जो जैसे आप सामने देख रहे हो, जो फंटी, इसे हम फंटी बोलते हैं, इसकी हेल्प से आपको चेक करना है कि आपको फंटी रखनी है। अगर उसमें से कोई गैप दिख रहा है मतलब वो अंडुलेशन है, उसमें उबड़ खाबड़ plaster वो हुआ है, तो वो एक्सेप्टेबल नहीं है, वो चलेगा नहीं। फिर आपको क्या करना है, प्लम बॉब लेना है। प्लम बॉब जो जिसे हम जिससे हम उसका पूरा साउल देखते हैं, साउल भी बोलते हैं उसको। तो ऊपर आपको साउल रखना है, नीचे प्लम बॉब नीचे आएगा, उसमें ज़्यादा गैप बचना नहीं चाहिए। थोड़ा आधे एम एम से भी कम गैप रहेगा तो वो एक्सेप्टेबल है, उससे ज़्यादा होगा तो अंडुलेशन हुई हुई है, कहीं जगह ज़्यादा plaster हुआ है, कहीं जगह कम plaster हुआ है, तो ये भी एक मिस्टेक ही लगा लो। ऐसे आप चेक कर सकते हो पूरा कि प्रॉपर से plaster हुआ है नहीं हुआ है, वो चीज़ आप देख सकते हो। देखो ये हो गया। फिर आपको जब आपका plaster हो जाए तो उसकी प्रॉपर से क्यूरिंग आपको करनी पड़ेगी। अगर आप उसमें तराई नहीं करोगे सात दिन तो उसमें क्रैक्स आने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो जाते हैं। मतलब मेन पर्पस यही है कि आपको उसमें क्यूरिंग करवानी ही करवानी है। जैसे ही आपका फिनिश हो गया उसके कुछ घंटों बाद आपको वहाँ पानी छांटना स्टार्ट कर देना है। और हमेशा याद रखना, जहाँ भी आपका जॉइंट होगा, मतलब स्लैब और ब्रिक का जॉइंट, स्लैब और वॉल का जॉइंट हो गया, जहाँ दो दीवारों का जॉइंट, तो आपको वहाँ ग्रूव डालना है। ग्रूव से क्या होगा, आपने देखा होगा स्लैब और ब्रिक के जॉइंट में हमेशा क्रैक्स दिखते हैं आपको, तो उन क्रैक्स से आप कैसे बच सकते हो, अगर आपने ग्रूव डाला है दस एम एम का, दस बाई दस एम एम का डाल दो ग्रूव अच्छा सा, तो उससे आपके क्रैक्स के चांसेस भी कम हो जाएंगे। वायर मैश और ग्रूव, तो वो ये दो मोस्ट चीज़ें हैं जो आपको हमेशा प्रोवाइड करनी ही करनी है। ये कुछ बेसिक चीज़ें थी। अगली वीडियो जो plaster पे आएगी उसमें और ज़्यादा मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा और बताऊँगा। तो तब के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन दबा लो और कमेंट करो जो चीज़ आपको नई आइडिया लगी इसमें, तो उस पर कमेंट करो, मैं ज़रूर बताऊंगा। और आपको जॉब के लिए मैं एक नया चैनल क्रिएट किया हूँ, उसका भी डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा, वहाँ जाओ, जॉब्स पे अप्लाई करो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो। और हमारी वेबसाइट जो है civil site visit dot com, वहाँ पे जॉब के लिंक हैं, आपको specification, I S code, blogs, interview question सब कुछ उसमें भी मिलेगा, वो भी डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक डाल देता हूँ। Thank you guys.